इसी गड्ढे के अंदर सलमान खान जो है अपना यहाँ पर कपड़ा धोते थे। तो गाइस इस हिसाब से देखिए हम पहुँच चुके हैं यहाँ पर jamali kamali masjid में और ये जो दरवाज़ा आपको दिख रहा है गाइस ये इसका एंट्रेंस गेट है और फ़िलहाल अभी हम इसके अंदर जा रहे हैं। और इसके बारे में तो हमने काफ़ी वीडियोस वगैरह देखा है, लेकिन हम यहाँ पर फर्स्ट टाइम आए हैं। और यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जो एक प्लेक यहाँ पर बना हुआ है jamali kamali masjid के बारे में, पूरा इतिहास है, इसे भी आप पढ़ सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल तो आपको हम इसका इतिहास पूरा बताने वाले हैं। और इस पेड़ को देखिए गाइस, अगर आप इसको पेड़ को देखिएगा तो आपको कुछ याद आएगा। तो यही वो पेड़ है जहाँ पर सुल्तान मूवी में सलमान साहब जो है यहाँ पर इस तरह से ऐसे करके बैठे हुए थे, याद है आपको? और गाइस अगर आप इस गड्ढे को यहाँ पर देखिएगा ना तो हो सकता है कि उस ज़माने में जो है इसमें पानी वगैरह रखने में काम आता होगा, लेकिन फ़िलहाल अगर आपने सुल्तान की मूवी देखी है तो यहाँ पर जो है इसी गड्ढे के अंदर सलमान खान जो है अपना यहाँ पर कपड़ा धोते थे। आप उस मूवी को देखिए, और यहाँ पर इस तरह से वो जो है कपड़े को ज़ोर ज़ोर से यहाँ पे मारते थे। और ये देखने में गाइस ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर जो है पानी जमा होता था, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक पानी निकलने का रास्ता भी है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला। तो हो सकता है कि उस ज़माने में यहाँ पर जो है वज़ू वगैरह करने के काम में ये इस्तेमाल में आता होगा। फ़िलहाल अभी हम ऊपर जा रहे हैं। और इसके अलावा गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ना आपको दो पेड़ दिख रहे हैं। तो ये दोनों पेड़ जो है गाइज़ यहाँ पर सलमान खान की मूवी के लिए बहुत ही अहम हिस्से हैं। और ये जो मूवी है गाइज़, ये जो पेड़ है गाइज़, इस पेड़ को आप याद कीजिए। इस पेड़ के आगे जो है ना यहाँ पर सलमान खान जो है अपने कंधे पर रस्सी लाद करके जो है एक लकड़ी खींचते हैं, और ये है वो वाला हिस्सा। और ये जो पूरा आप गाइस आप ये जो पूरा हिस्सा देख रहे हैं ना, ये असल में वो वाला हिस्सा है जिसे पूरा मट्टी से कवर कर दिया गया था। और यहाँ पर जो है कुश्ती वगैरह होती थी, जिसमें सलमान खान भी कुश्ती यहाँ पे करते थे। तो गाइस यहाँ से अगर आप देखिएगा ना तो ये जो मस्जिद है इसमें आपको पांच दरवाज़े यहाँ पे देख सकते हैं। ये जो आपका मेन दरवाज़ा है, अगर हम गुंबद की बात करें तो ऊपर में यहाँ पर सिर्फ एक गुंबद है। और इसका जो स्ट्रक्चर है गाइस ये देख सकते हैं कि 500 साल पुराना है, लेकिन आज भी ये कितने मजबूती के साथ यहाँ पर खड़ा है। तो गाइस फ़िलहाल जो है ना अब हम लोग थोड़ा मस्जिद के अंदर जा रहे हैं, और मस्जिद के अंदर जाने से पहले हमने अपना जूता वगैरह यहाँ पे खोल लिया है। तो ये आप देख सकते हैं ये है मस्जिद का अंदर वाला हिस्सा। फ़िलहाल तो इसके अंदर जो है गाइस यहाँ पर नमाज वमाज यहाँ पे कुछ नहीं होती है।
और ये आप देख सकते हैं बीच में ये है यहाँ का सबसे अहम हिस्सा। और इसी जगह पे जो है उस ज़माने में इमाम साहब यहाँ पर आकर के खड़े होकर के जो है नमाज़ को लीड करते थे। और अगर आप इस मेहराब के ऊपर देखिएगा तो यहाँ पर जो है पूरी कुरान की आयतें जो है यहाँ पर चारों तरफ यहाँ पर लिखी हुई हैं। साथ ही साथ में गाइस यहाँ पे अगर आपको हम दिखाएं तो यहाँ पर मुग़लों की निशानी छः सीट पॉइंटेड स्टार यहाँ पे आपको दिख सकता है, जो कि मुग़ल आर्किटेक्चर की बहुत ही बड़ी निशानी हुआ करती है। और इसके ऊपर में अगर आपको हम दिखाएं गाइस तो इस मेहराब के ऊपर में आपको दो कमल के फूल भी यहाँ पर दिख सकते हैं। और यहाँ पर छोटी छोटी ताक आपको दिख रही है और इसके ऊपर जो है यहाँ पर अरबी में अल्लाह दोनों साइड में यहाँ पर लिखा हुआ है। और दोस्तों जहाँ तक हम इस स्ट्रक्चर की बात करें तो ये जो पत्थर है ये कहलाता है लाल बलुआ पत्थर। और आप देख सकते हैं कि ये पत्थर जो है काफ़ी कितना मजबूत है, ऐसा लग रहा है कि एक दूसरे के ऊपर जो है ये दोनों ये सारे रखे हुए हैं। और इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है एक बड़ा गुंबद आपको ऊपर में दिख रहा है और इस बड़े गुंबद के ऊपर देखिए यहाँ पर जो है कबूतर का यहाँ पे अड्डा ये पूरा बन चुका है। और दोस्तों जहाँ तक हम इस मस्जिद के बारे में आपको हम बताएं ना तो इसे जो है 1528 में बाबर के द्वारा बनाया गया था और 1526 में जो है बाबर का शासन यहाँ पे मुग़ल काल यहाँ पर हिंदुस्तान में आया था। और उसके बाद जो है बाबर और उनके सारे लोग जो है यहीं पर नमाज़ वगैरह यहाँ पे अदा करते थे। और इस मस्जिद यही जो यही मस्जिद थी गाइस जिसमें शेख Jamali या शेख फ़ज़लुल्लाह जिनको कहा जाता है वो भी इसमें नमाज़ यहाँ पे पढ़ा करते थे। और शेख फ़ज़लुल्लाह के बारे में गाइस ये कहा जाता है कि वो बहुत ही बड़े शायर थे और वो जो है लोधी वंश में तीनों राजाओं और मुग़ल वंश में बाबर और हुमायूं के बहुत ही जाने माने दरबारी हुआ करते थे और यहाँ पर उन्होंने काफ़ी वक्त यहाँ पे गुजारा है। और जहाँ तक उनकी हम मज़ार आपको हम दिखाते हैं तो वो जो आपको सामने में एक सात मीटर का जो एक आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है उसी के अंदर Jamali और कमाली दोनों की मज़ार आपको यहाँ पर दिख सकती है। लेकिन फ़िलहाल अगर आपको हम दिखाएं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस हाथे के अंदर जो है ताला बंद है। ऐसा इसलिए है ताकि लोग इसके अंदर जा कर के बेहुरमती ना करें और किसी चीज़ को ख़राब ना करें। तो जहाँ तक हम गाइस बाबर के बारे में हम बात करें तो बाबर जो है मुग़ल डायनेस्टी के फाउंडर थे और उन्होंने India में मुग़ल डायनेस्टी को 1526 में कायम किया था। और 1526 के बाद जो है पानीपत की जंग हुई थी जिसमें उन्होंने अपनी मुग़ल डायनेस्टी को यहाँ पे फॉर्म किया था। उसके बाद जो है गाइस 1527, 28, 29 लगातार तीन साल तक उन्होंने काफ़ी सारी लड़ाई की थी। जैसे में 27 में उन्होंने खानवा की लड़ाई की, 28 में चंदेरी की और 29 में घाघरा की लड़ाई यहाँ पे उन्होंने की थी। और फिर तीस 1530 में बाबर का इंतकाल हो जाता है और फिर वो अल्लाह को प्यारे हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मस्जिद के दोनों साइड में जो है यहाँ पर इस तरह की सीढ़ी यहाँ पे बनी हुई है और ये जो सीढ़ी आप देख सकते हैं गाइज़, ये फ़िलहाल तो कंप्लीट अब पूरी तरह से यहाँ पे बंद हो चुकी है, है ना, इस पर कोई जा नहीं सकता है। और जहाँ तक हमने आपको जितना भी मॉन्यूमेंट दिखाया है, हर जगह पे ऊपर जाने की जो सीढ़ी होती है वो सारी बंदी होती है। और दोस्तों जहाँ तक हम बताएं शेख फजलुल्लाह के बारे में, तो उनका इंतकाल तो 1536 में हो गया था और वो जो है बाबर और हुमायूं के पीरियड में दरबारी थे। उसके बाद जब अकबर का वक्त आया था तो अकबर के टाइम में उनके बेटे जिनका नाम था आ, अब शेख गदई, तो शेख गदई जो थे वो अकबर के टाइम में दरबारी थे और बाद में आगे चल करके जो है ना पंद्रह में बैरम खान ने उन्हें चीफ जस्टिस का एक रुतबा दे दिया था। तो गाइस इससे ये समझ में आता है कि शेख फजलुल्लाह जो थे वो काफ़ी इज़्ज़तदार और काफ़ी रुतबा रखने वाले मुग़ल वंश में एक सूफ़ी संत हैं। लेकिन गाइस इसको जो है ना पूरा घूमने के बाद हमें कहीं से भी ये हॉन्टेड नहीं लगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ना अभी भी कितने लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, यहाँ पे गार्ड भी तैनात हैं और काफ़ी अच्छे से इसकी साफ़ सफाई भी यहाँ पे हो रही है। तो लोग जो है इसको ऐसा हवा बनाने के लिए बोल देते हैं कि हॉन्टेड है, बाकी ऐसा कुछ यहाँ पे जैसा हमने आपको दिखाया ये बिल्कुल पीसफुल जगह है और आप भी यहाँ पे आ सकते हैं। तो इस तरह से गाइज़ हमने जो है आपको यहाँ की jamali kamali masjid भी दिखा दिया है और उम्मीद करते हैं कि आपको जो वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो हम मिलते हैं आपके साथ एक और नए वीडियो में एक नए धमाके के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। रेडी है? हाँ ठीक है। और गाइस जहाँ तक हम जैसा कि सुन, अरे यार तुम <laughs> और गाइस जहाँ तक हम ऐसा सुनते हैं ना कि ये हॉन्टेड प्लेस है, अरे यार ऐसा।